नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि 48 लाख कर्मचारी और 68 लाख पेंशन भोगियों के लिए आ गई है बड़ी खबर। नहीं आएगा आठवां वेतन आयोग, सरकार ने बदला अपना मूड, अब नए फॉर्मूले से बढ़ेगी केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि केंद्रीय कर्मचारी जो लंबे समय से सैलरी बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए सरकार ने कौन सा नया फॉर्मूला तैयार किया है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। केंद्र सरकार के कर्मचारी अपने वेतन में बढ़ोतरी का इंतजार कर रहे हैं। फिलहाल कर्मचारियों को सातवें वेतन आयोग के आधार पर वेतन मिलता है, जिसमें सरकार हर साल महंगाई भत्ता बढ़ाती है। अब कहा जा रहा है कि सरकार आगे कोई वेतन आयोग नहीं लेकर आएगी। केंद्रीय कर्मचारी के वेतन को बढ़ाने के लिए एक नया फॉर्मूला लागू हो सकता है। सरकार कर्मचारी के वेतन में बढ़ाने के लिए फॉर्मूला जो लेकर आएगी, उसे कर्मचारी की सैलरी में ऑटोमेटिक रिवीजन होगा। दोस्तों, समाचारों के अनुसार सरकार एक ऐसा उपाय बनाने की तैयारी कर रही है जिसे कर्मचारी की सैलरी समय समय पर बढ़ती जाएगी। इसे ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम कहा जा सकता है। इस सिस्टम से 48 लाख केंद्रीय कर्मचारी और 68 लाख पेंशन भोगियों का 50 प्रतिशत डीए मिलने पर उनकी सैलरी और पेंशन में ऑटोमेटिक वृद्धि हो जाएगी। इस फॉर्मूले से सबसे अधिक लाभ निम्न स्तर के कर्मचारियों को मिलेगा। अगर सरकार इसे लागू करती है तो फिर लेवल वन मैट्रिक्स वन से फाइव वाले कर्मचारी की बेसिक सैलरी इक्कीस हज़ार रुपये से कम नहीं हो सकती। सरकार का लक्ष्य है कि सभी कर्मचारियों को समान लाभ मिले। वर्तमान ग्रेड पे के अनुसार हर किसी की सैलरी में बहुत ज़्यादा अंतर है। सरकार इस अंतर को कम करने के लिए नया फॉर्मूला लेकर आ रही है। फिलहाल हमारे यहाँ चौदह पे ग्रेड है, सभी में अधिकारियों के लिए कर्मचारियों तक। तो दोस्तों, अब जल्द ही सरकार ऑटोमेटिक पे रिवीजन सिस्टम को लागू करने जा रही है, जिसे सभी कर्मचारियों की सैलरी के अंतर को ख़त्म किया जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।